पुराने से पुराने तिल और मस्सों को जड़ से खत्म करें, वो भी बिना किसी दर्द के और नेचुरल तरीके से। दोस्तों आपके शरीर में कहीं पर भी तिल और मस्से हैं, यानी कि आप अपने अनचाहे तिल और मस्सों को हमेशा के लिए रिमूव करना चाहते हैं बिना किसी दाग धब्बे के और बिना किसी दर्द के, तो इस नेचुरल तरीके को आप जरूर यूज करें। आप देखना आपके शरीर में कहीं पर भी तिल मस्से हो, चाहे चेहरे पर हो, हाथ में है, पैर में है, पीठ में है, या फिर और कहीं भी अगर आपके तिल मस्से हैं और आप उनको हटाना चाहते हैं तो ये नेचुरल तरीका आप जरूर यूज करके देखना। मस्सा आपका चाहे बड़ा हो या फिर छोटा हो, ये जो नुस्खा मैं आपको बताने जा रही हूँ ये आपके तिल और मस्सों को हमेशा के लिए रिमूव करेगा। तो नुस्खा तैयार करने के लिए आपको क्या करना है, आपको लेना है टमाटर और लाल टमाटर लेना है और टमाटर लेने के बाद में आप इस तरीके से इसको कट कर लें। और अब इसके बाद में हमें करना क्या है, आप चाहो तो मिक्सी के जार में डाल करके इसका पेस्ट बना लें या फिर आप मेरे तरीके से इस तरीके से ग्रेट कर लें, यानी कि कद्दूकस कर लें, क्योंकि इसका जो हमें पल्प है ये हमें चाहिए, पल्प और जूस दोनों चीजें चाहिए। दोस्तों एक आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना, चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना, साथ ही साथ अपने फ्रेंड और अपने दोस्तों में व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर इस वीडियो को जरूर शेयर करें ताकि वो भी इस वीडियो का लाभ उठा सके। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसको मैंने कर लिया है ग्रेट। तो मैंने करीबन आधा टमाटर इसमें ग्रेट कर दिया है और अब इसको इसमें हम डालेंगे कुछ चीजें। दोस्तों ये नुस्खा बहुत बेहतरीन है और टमाटर में भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है और ये तिल और मस्सों को बिल्कुल जड़ से रिमूव करेगा और वो भी बिना किसी दर्द के। और मैं आपको बता दूं इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है, लेकिन ये टमाटर अकेला काम नहीं करेगा, इसमें हम कुछ चीज़ों को ऐड करेंगे। तो चलिए अगली चीज़ हम इसमें ऐड करेंगे दोस्तों, वो है कैस्टर ऑयल, यानी कि एरंडी का तेल। ठीक है, बहुत सी जगह पर एरंडी, अंडी इस तरीके से इसको बोलते हैं, कैस्टर ऑयल अंग्रेजी में बोलते हैं। तो आपको ये किसी भी मेडिकल स्टोर या फिर किसी भी पंसारी की दुकान पर आपको आराम से मिल जाएगा। तो आपको लेना है कैस्टर ऑयल। तो हम क्या करेंगे, इसमें करीबन आधा छोटा चम्मच हम इसमें डाल देंगे कैस्टर ऑयल। कैस्टर ऑयल दोस्तों मस्सों को जड़ से क्या करता है, सुखाता है। सुखाने यानी पहले सिकोड़ता है और फिर सुखाता है। सुखाने के बाद में आपका मस्सा बिल्कुल झड़ जाएगा। तो चलिए हम करीबन आधा चम्मच इसमें डाल देंगे। ये देखिए बिल्कुल आपको थोड़ा सा डालना है, आधा छोटा चम्मच आपको इसमें डालना है एरंडी का तेल। और अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, इन दोनों चीज़ों को मिक्स कर देंगे। दोस्तों बहुत बेहतरीन नुस्खा है। तिल और मस्से, बहुत से मस्से तो अच्छे होते हैं, लेकिन कई मस्से तो देखने में भद्दे लगते हैं, जैसे कि हमारे चेहरे पर निकल आए, गर्दन पर निकल आए, कहीं हाथ में निकल आया और देखने में अच्छा नहीं लग रहा, तो आप इस नुस्खे को यूज करिए और आप अपने अनचाहे तिल और मस्सों को हमेशा के लिए रिमूव करें। अब अगली चीज मैंने इसमें डाल दिया है हल्दी पाउडर। जो ये हल्दी पाउडर होता है ये इन्फेक्शन को खत्म करता है, क्योंकि इसमें एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल और एंटीवायरल गुण होते हैं, जो कि साथ ही साथ इसमें ये जो हल्दी पाउडर होता है ये आपके मस्सों को क्या करेगा, सुखा देगा। आपने देखा हो किसी कभी कभी किसी के पैर में सूजन आ जाती है तो हम हल्दी को लगा दें तो दोस्तों क्या होता है, सूजन खत्म हो जाती है। आप इस नुस्खे को यूज करिए, आप देखना एक बार में ही आपके जो तिल और मस्से हैं, तिल का जो कलर है वो डाउन होने लगेगा और जो मस्से हैं वो सिकुड़ने लगेंगे। तो ये सारी चीज़ें अच्छे से मैंने मिक्स कर ली हैं। इसमें मैंने एक छोटा चम्मच डाल दिया है हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डालने में कंजूसी बिल्कुल ना करें। हो सके तो आप हल्दी पाउडर की गांठें ले आएं और उस गांठ को घर में मिक्सी के जार में डाल करके थोड़ा सा कूट लें अदरक कूटने वाले से, और मिक्सी के जार में डाल करके उसका पाउडर बना लें, तो वो बहुत बेहतरीन तरीके से फ़ायदा करेगा। क्योंकि मार्केट की चीज़ों में मिलावट होता है, मार्केट की चीज़ भी फ़ायदा करेगी लेकिन थोड़ा सा टाइम लगेगा, ठीक है ना। तो आप अगर हो सके तो घर में आप इसको बना सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो नुस्खा तैयार हो चुका है। अब इसको आपको शरीर में जहाँ कहीं भी आपके मस्से हैं, तिल हैं, उस जगह पर आप इस पेस्ट को इस तरीके से लगा दीजिए और लगाने के बाद में आप करीबन बीस मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ दें। इस तरीके से आपको पूरे दिन में तीन बार इस नुस्खे को लगाना है और आप देखना पहले दिन में ही आपके तिल और मस्से सिकुड़ने लगेंगे। और जब आप इस नुस्खे को अपने तिल पर लगाएंगे तो तिल थोड़ा पहले डल होगा और फिर उसके बाद में लाइट होता चला जाएगा। आपके तिल और मस्से, तिल तो आपके बिल्कुल निकल जाएंगे, एक भी दाग नहीं बचेगा। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, आपके जो मस्से हैं सिकुड़ करके सूख करके झड़ जाएंगे। तो लगातार आप इस नुस्खे को तीन दिन तक यूज करिए, आप अपने तिल और मस्सों को जड़ से खत्म करिए।